आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, सो हमारा क्वेश्चन है which of the following represent correct meaning of repo rate. ये जो REPORATE है ये क्या होती है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं हमें, एक एक को हम लोग देख लेते हैं। पहला है rate on which RBI sells government securities to bank, कि जिसमें आरबीआई जो है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेचती है, तो इसे हम reverse repo, sorry REPORATE जो है वो नहीं कहते हैं। फिर अगला है rate for borrowing rupees from banks, by banks from RBI, कि जब आरबीआई से बैंक जो है, आरबीआई से बैंक जो है वो कुछ पैसा जो है उधार लेती है, वो जो, आ, कुछ अमाउंट जो है मनी जो है वो लेती है, तो इसके बदले में बैंक आरबीआई को क्या देगी, कुछ इंटरेस्ट देगी, ठीक है, कुछ इंटरेस्ट देगी। उस इंटरेस्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, REPORATE बोलते हैं। तो ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर है। वैसे इसमें आगे के ऑप्शन है कि rate offered by banks to their prime customers, customers को दो बैंक रेट दी जाती है, वो न, वो भी नहीं। और rate applicable for grant of priority sector loans, बिल्कुल ये भी नहीं। तो देखो आरबीआई जब पैसे देती है बैंकों को तो बदले में इंटरेस्ट देती है बैंक, तो वो तो है REPORATE। और जब बैंक अपना पैसा देगी एक्स्ट्रा वाला आरबीआई को कि ये लो आप रख लो, ज़्यादा है हमारे पास में, तो इसे बोलते हैं, तब आरबीआई भी उनको कुछ, अ, इंटरेस्ट रेट देगा, इसे बोलते हैं रिवर्स रेपो, ठीक है। रिवर्स रेपो का मतलब जब बैंक पैसा दे रहा है आरबीआई को डिपॉजिट करने के लिए, और जब आरबीआई मतलब बैंक उधार दे रहा है आरबीआई को तो रिवर्स रेपो, और जब आरबीआई उधार दे रहा है बैंकों को तो REPORATE। ओके, तो ऑप्शन बी जो है इसमें वो आपका राइट आंसर है, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।